Hey my YouTube family, I hope you guys are doing well. Welcome back to my channel. मैं हूं Balvinder Kaur, आपकी होस्ट एंड दोस्त। गाइज, इस वक्त मैं खड़ी हूं mg के शोरूम में, जो कि द्वारका दिल्ली में बेस्ड आउट है। इंक्वायरी के लिए आप स्क्रीन पे नंबर चेकआउट कर सकते हो। So guys, I am back with another video और आज मैं रिव्यू करने वाली हूं M G Gloster Savvy seven seater model का। इसके पहले कि मैं रिव्यू स्टार्ट करूं, मैं आपको बता देती हूं, अगर आपको कार से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या फिर आप Owner Review कराना चाहते हो तो आप मेरी ईमेल आईडी जो कि अभी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रही है उस पर आप रीच आउट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करेंगे इसके रिव्यू के साथ। सो गाइज, ये है mg की ग्लोस्टर, बहुत ही शानदार एंड अट्रैक्टिव लुक के साथ। वीडियो में ही आप विटनेस कर पा रहे होगे। चलिए स्टार्ट करेंगे इसके रिव्यू के साथ। तो सबसे पहले इसके फ्रंट फेशिया को कवर करेंगे तो कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको फ्रंट लुक देखने को मिल जाएगी, बहुत ही स्मार्ट लग रही है। स्टार्ट करते हैं इसके सेंटर के साथ। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ऑक्टागन शेप में ग्रिल प्रोवाइड कराई गई है, बहुत ही स्मार्ट लग रही है और इसमें क्रोम एलिमेंट भर भर के यूज किया गया है to make it look more attractive. उसके साथ सेंटर में यहाँ पर आपको mg का लोगो देखने को मिल जाएगा क्रोम फिनिश के साथ। लेफ्ट हैंड साइड जाऊँ तो यहाँ पर आपको, अगर मैं इसके हेडलाइट सेटअप की बात करूँ तो ये आपको एल ई डी में ही प्रोवाइड कराया गया है और उसके नीचे यहाँ पर आपको फॉग लैम्प का सेटअप देखने को मिल जाएगा जो कि अगेन एल ई डी में ही प्रोवाइड कराया गया है। सराउंडिंग में आपको सी शेप में क्रोम एलिमेंट देखने को मिल जाएगा जो कि इसकी लुक को डेफिनेटली इन्हांस कर रहा है। उसके साथ एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको और बता देती हूँ, यहाँ पर आपको स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट फीचर देखने को मिल जाता है। तो जिस हिसाब से आपकी स्टीयरिंग की मूवमेंट होएगी उस हिसाब से आपकी उसी डायरेक्शन में लाइट की मूवमेंट होएगी। उसके साथ अगर मैं इसके रेडिएटर ग्रिल की बात करूं तो आपको ब्लैक कलर के साथ ही प्रोवाइड कराई गई है, कुछ इस तरह की लुक यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और अगर मैं इसके स्किड प्लेट की बात करूं तो उसको क्रोम एक्सेंट के साथ ही फिनिशिंग प्रोवाइड कराई गई है। और उसके साथ यहाँ पर आपको फ्रंट में सिक्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, which is good from safety perspective. इस कार में आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का फीचर प्रोवाइड कराया गया है, तो फ्रंट में यहाँ पर आपको कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। उसके साथ ऊपर यहाँ पर आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है। एक चीज़ मैं यहाँ पर और बता दूँ, यहाँ पर आपको एयर डैम की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। सो गाइज, ये था ग्लोस्टर का फ्रंट फेशिया। अब देख लेते हैं इसकी साइड प्रोफाइल को। ये है ग्लोस्टर की साइड प्रोफाइल, बहुत ही स्मार्ट लग रही है। इसके पहले कि मैं इसके एलिमेंट्स के बारे में डिस्कस करूं, आपको मैं एक चीज़ बता देती हूं, ग्लोस्टर जो है four by four wheel drive option के साथ भी आती है, तो जिसका मैं रिव्यू कर रही हूँ ये आपका फोर बाई फोर ऑप्शन के साथ अवेलेबल है। अगर मैं इसके ब्रेक्स की बात करूँ तो आपको ऑल फोर व्हील्स में डिस्क ब्रेक का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। देख लेते हैं इसके टायर्स को, तो यहाँ पर आपको नाइनटीन इंचेस के टायर प्रोवाइड कराए गए हैं। तो यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स ही देखने को मिल जाएंगे, स्मार्ट लग रहे हैं। और अगर मैं इसकी स्टैंडर्ड प्रोफाइल की बात करूं तो वो है दो सौ पचपन पचपन आर उन्नीस और ये जो टायर्स आपके गुड ईयर कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए हैं। उसके साथ यहाँ पर आपको मोटी सी क्लैडिंग जिस पे आपको सेंसर भी दिख रहा होगा देखने को मिल जाती है, जो कि सेंटर में थोड़ी और थिक हो जाती है, स्मार्ट बना रही है इसके लुक को। और इसके साथ यहाँ पर आपको स्टेप गार्ड भी देखने को मिल जाता है। और ये जो क्लैडिंग है बीच वाली आपकी रियर टायर की तरफ मर्ज होके जा रही है, काफ़ी अच्छी लग रही है।
डोर हैंडल्स को दिखाऊं तो यहाँ पर आपको क्रोम डोर हैंडल्स ही देखने को मिल जाएंगे। रिक्वेस्ट सेंसर की placement co driver and driver side both side करा दी गई है। अगर मैं इसके ओ आर वी एम को दिखाऊं तो यहाँ पर आपको electrically adjustable and foldable O R V M provide कराए गए हैं। बॉडी कलर के साथ यहाँ पर आपको सिल्वर एक्सेंट भी देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल की प्लेसमेंट करी गई है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। इसके साथ यहाँ पर आपको सिल्वर एक्सेंट देखने को मिल जाती है जो कि विंडो पैनल की तरफ जा रही है, बहुत स्मार्ट लग रही है। तो अगर आप अंदर बैठते हो तो इस विंडो पैनल की वजह से आपको थोड़ा स्पेशियस फील होएगा। ऊपर की तरफ रूफ रेल भी आपको सिल्वर एक्सेंट के साथ ही देखने को मिल जाएगा। A B and C panel में यहाँ पर आपको ब्लैक पियानो फिनिश देखने को मिल जाएगी। उसके साथ यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड भी आपको सिल्वर एक्सेंट प्रोवाइड कराया गया है, लुक को डेफिनेटली इन्हांस कर रहा है। और उसके साथ यहाँ पर आपको ब्रिट डायनामिक की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। तो ये है इसकी साइड प्रोफाइल। अब देख लेते हैं इसके रियर प्रोफाइल को। ये है इसकी rear look, looking very nice. चलिए इसके एलिमेंट्स को डिस्कस करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ फ्यूल टैंक कैप की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी जिसकी कैपेसिटी है सेवेंटी फाइव लीटर्स। उसके साथ अगर मैं इसके टेल लैम्प सेटअप की बात करूँ तो यहाँ पर आपको एल ई डी में ही प्रोवाइड कराए गए हैं। यहाँ पर आपको वाइपर वॉशर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी, साथ में defogger, high mounted stop lamp और उसके साथ यहाँ पर आपको स्पॉइलर की प्लेसमेंट करा दी गई है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको mg का लोगो देखने को मिल जाएगा क्रोम फिनिश के साथ और उसके नीचे भी यहाँ पर आपको क्रोम एक्सेंट प्रोवाइड करा दी गई है। यहाँ पर आपको कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और साथ में दो पडल लैम्प्स भी प्रोवाइड कराए गए हैं नंबर प्लेटिंग के लिए। सेंटर में यहाँ पर आपको ग्लॉस्टर की बैजिंग देखने को मिल जाएगी क्रोम फिनिश के साथ। Left and right hand side आपको दो रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर आपको इंटरनेट इनसाइड की बैजिंग प्रोवाइड करा दी गई है, क्योंकि इस कार में आपको काफ़ी सारे टेक सेवी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ यहाँ पर आपको four wheel drive and ADAS की बैजिंग देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको ट्विन बैरल्स देखने को मिल जाते हैं, दोनों साइड प्रोवाइड कराए गए हैं और उसके साथ यहाँ पर भी आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, which is good from safety perspective. Centre में यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट करा दी गई है और अगर मैं इसकी स्किड प्लेट की बात करूँ तो उसको ब्लैक कलर के साथ फिनिशिंग प्रोवाइड कराई गई है। तो चलिए खोलते हैं इसकी बूट को एंड चेक करते हैं इसकी स्पेस को। तो इसका बूट ओपन हो चुका है, तो कुछ इस तरह की कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप थर्ड रो की सीट्स को फोल्ड कर देते हो तो इसकी कैपेसिटी इन्हांस हो जाती है। तो यहाँ पर आपको सिक्सटी टू फोर्टी का स्प्लिट रेशियो देखने को मिल जाएगा। उसके साथ यहाँ पर आपको लगेज लैम्प की प्लेसमेंट करा दी गई है। नीचे सब वूफर की प्लेसमेंट भी आपको देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर आपको बारह वोल्ट का एक सॉकेट भी देखने को मिल जाएगा। इसके नीचे यहाँ पर आपको टूल किट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर भी आपको क्रोम फिनिश यूज करी गई है। यहाँ बूट में आपको एक ग्रैब हैंडल प्रोवाइड करा दिया गया है जिससे आप अपनी बूट को बंद कर सकते हो।
तो अब आपकी ये बूट ऑटोमेटिकली बंद हो चुकी है। नीचे की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी, जो कि नाइनटीन इंचेस में ही प्रोवाइड कराया गया है। फर्दर बूट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको लेग स्वाइप का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। चलिए अब हमने देख लिया इसके एक्सटीरियर को, अब देखते हैं इसके इंटीरियर को। स्टार्ट करेंगे ड्राइवर साइड गेट के साथ। तो खोलते हैं इसको। तो यहाँ पर आपको डुअल कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगी। ब्लैक एंड ब्राउन का एक अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ पर यूज़ किया गया है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट टच देखने को मिलेगा, लेकिन हार्ड ही है। यहाँ पर भी आपको हार्ड टच देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको लेदर टच प्रोवाइड कराया गया है। यहाँ पर आपको डोर हैंडल सिल्वर एक्सेंट में ही देखने को मिल जाएंगे। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको विंडो कंट्रोल ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, child safety lock, lock unlock. उसके साथ यहाँ पर आपको bottle holder and map pocket की स्पेस प्रोवाइड करा दी गई है। इस बटन के थ्रू आप अपने फ्यूल टैंक ऐप को ओपन कर सकते हो और उसके साथ यहाँ पर आपको स्पीकर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। तो इस कार में आपको टोटल ट्वेल्व स्पीकर्स प्रोवाइड करा दिए गए हैं। ये है इसकी ड्राइवर साइड सीट। तो इसमें आपको ट्वेल्व वे पावर एडजस्टमेंट का ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। उसके साथ टू सीट मेमोरी ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा और सीट मसाज का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। अगर मैं को ड्राइवर साइड सीट की बात करूँ तो इसमें आपको एट वे पावर एडजस्टमेंट का ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। इधर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको ओ आर वी एम के लिए बटन दिया गया है, साथ में आपको हेडलाइट लेवलर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ए सी वेंट की प्लेसमेंट प्रोवाइड कराई गई है और उसके नीचे यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्पेस देखने को मिल जाएगी, तो की वगैरह आप यहाँ पर प्लेस कर सकते हो। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको दो पैडल्स देखने को मिल जाएंगे अलॉन्ग विथ डेड पैडल। उसके साथ आप इसके थ्रू अपना बोनट ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आपको स्टेप इल्यूमिनेशन देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको mg की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। सो, ये है इसकी डैशबोर्ड के लुक। अब चलिए अंदर चलते हैं एंड डिस्कस करते हैं इसके बारे में। सबसे पहले सेंटर में यहाँ पर आपको इकतीस पॉइंट दो सेंटीमीटर का टच स्क्रीन यूनिट देखने को मिल जाएगा, which will work with Android Auto and Apple CarPlay. इसके अलावा इसमें आपको voice command, further i smart seventy five plus connected features देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आऊँ तो आठ इंच का यहाँ पर आपको M I D display instrument cluster देखने को मिल जाएगा, जो कि सारी एसेंशियल इन्फॉर्मेशन रिवील कर देगा। यहाँ पर आपको लेदर में सीट अपहोल्स्ट्री देखने को मिल जाएगी, ब्राउन कलर के साथ प्रोवाइड कराई गई है, कुछ इस तरह के पैटर्न में काफी कुशन एंड कंफर्टेबल लग रही है। तो यहाँ पर आपको ए सी वेंट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। एक चीज मैं आपको यहाँ पर और बता दूं, यहाँ पर आपको सीट बेल्ट की हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके डैशबोर्ड की बात करूं तो यहाँ पर आपको हार्ड टच देखने को मिलेगा, थोड़ा सा यहाँ पर सॉफ्ट टच दिया गया है और नीचे की तरफ यहाँ पर आपको ग्लोब बॉक्स की प्लेसमेंट करा दी गई है कुछ इतनी कैपेसिटी के साथ। चलिए बंद कर देते हैं इसको। साथ में यहाँ पर आपको दो ए सी वेंट्स देखने को मिल जाएंगे और सेंटर में आपको हजार्ड का बटन देखने को मिल जाएगा। ऊपर मैंने टच स्क्रीन पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था। नीचे की तरफ आऊं तो यहाँ पर आपको थ्री जोन ऑटो ए सी का ऑप्शन दिया गया है। उसके नीचे यहाँ पर आपको एक हिडन बॉक्स दिया गया है। चलिए वन टच के साथ इसको ओपन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक यू एस बी पोर्ट देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर आपको बारह वोल्ट का एक सॉकेट देखने को मिल जाएगा। बंद कर देते हैं इसको।
इधर की तरफ आऊं तो यहाँ पर आपको reverse, neutral and drive mode देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको पार्किंग मोड प्रोवाइड करा दिया गया है। यहाँ पर आपको तीन टॉगल स्विचेस दिए गए हैं, तो ये आपकी दोनों सीट्स के हीट ऑप्शन के लिए और ये ड्राइवर सीट का कोल्ड ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। राइट हैंड साइड आऊं तो यहाँ पर भी आपको कुछ टॉगल स्विचेस देखने को मिल जाएंगे। ये आपका hill descent control, traction control, auto ignition, ये पार्किंग के लिए, और उसके साथ यहाँ पर आपको four by four wheel drive का ऑप्शन दिया गया है और उसके साथ यहाँ पर आपको ई एस पी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड आऊं तो यहाँ पर आपको electronic parking brake, auto hold और कुछ मोड्स दिए गए हैं, snow, mud, sand, rock, eco and sport mode. साथ में ऑटो का फंक्शन भी देखने को मिल जाता है जो कि सेंटर में प्रोवाइड कराया गया है। इधर की तरफ आऊं तो यहाँ पर आपको दो कप होल्डर की स्पेस देखने को मिल जाएगी। की भी अभी यहाँ रखी हुई तो मैं दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आपको स्मार्ट की प्रोवाइड कराई गई है। सेंटर में mg का लोगो देखने को मिल जाएगा, यहाँ क्रोम फिनिश दी गई है और उसके साथ यहाँ पर आपको lock, unlock and boot open करने के लिए ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। रख देते हैं इसको। उसके साथ यहाँ पर आपको डुअल आर्मरेस्ट का ऑप्शन दिया गया है, तो पहले इसको खोलते हैं और दूसरा वाला इधर क्लिक करके खुल जाएगा। तो यहाँ पर आपको इतनी कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी जो कि आप देख पा रहे होगे। तो इन डेप्थ काफी अच्छी खासी कैपेसिटी यहाँ पर प्रोवाइड करा दी गई है। उसके साथ यहाँ पर आपको एक यू एस बी पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा जो कि वीडियो में थोड़ा सा ब्लैकिश लग रहा है, लेकिन थोड़ा एडजस्ट कर लेना। चलिए बंद कर देते हैं इसको। देख लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो यहाँ पर आपको leather wrapped flat bottom shape में स्टीयरिंग व्हील प्रोवाइड कराया गया है। लेफ्ट हैंड साइड आऊँ तो यहाँ पर आपको कुछ टॉगल स्विचेस देखने को मिल जाएंगे जो कि क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आपको cruise control and adaptive cruise control का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ में एम I D का ऑप्शन दिया गया है। राइट हैंड साइड यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स एंड उसके साथ कॉलिंग कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको एक पैडल शिफ्टर का ऑप्शन दे दिया गया है और एक आपको paddle shifter right hand side provide करा दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको वाइपर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। राइट हैंड साइड आपको हेडलैम्प का ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। उसके साथ आप क्रूज कंट्रोल की सेटिंग यहाँ से कर पाओगे। राइट हैंड साइड यहाँ पर आपको I call का फीचर दे दिया गया है इमरजेंसी कॉलिंग के लिए और उसके साथ यहाँ पर आपको वॉइस कमांड का फीचर भी प्रोवाइड करा दिया गया है। अगर मैं इस स्टीयरिंग व्हील की फंक्शनैलिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको tilt plus telescopic function provide करा दिया गया है। ऊपर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको सनवाइजर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी, वैनिटी मिरर एंड दो लैम्प्स के साथ। लेफ्ट हैंड साइड भी आपको एक vanity mirror along with sun visor देखने को मिल जाएगा। लैंप्स यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगी। सेफ्टी पर्सपेक्टिव से अगर मैं इस कार की बात करूँ तो इसमें आपको सिक्स एयरबैग्स प्रोवाइड करा दिए गए हैं। सेंटर में यहाँ पर आपको एल ई डी में दो रीडिंग लैंप्स प्रोवाइड करा दी गई है जो कि I hope आप वीडियो में विटनेस कर पा रहे होगे। फर्दर सेंटर में यहाँ पर आपको टॉगल स्विच देखने को मिल जाएगा जो कि इस बड़ी सी डुअल पेन पैनोरामिक सनरूफ का है।
सेंटर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको ऑटो डिमिंग I R V M का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर आपको एडास की फंक्शनैलिटी भी प्रोवाइड करा दी गई है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी हेडरूम की। तो जो मेरी हाइट है वो एक एवरेज हाइट है, उस हिसाब से आपको इतना बफर देखने को मिल जाएगा which is humongous. जिस कार का आज मैं रिव्यू कर रही हूँ आपका ब्लैक कलर ऑप्शन के साथ अवेलेबल है। इसके अलावा यहाँ पर आपको तीन कलर ऑप्शंस और देखने को मिल जाते हैं। देख लेते हैं इसके रियर केबिन को। तो खोलेंगे रियर डोर को तो यहाँ पर आपको सेम आगे वाला पैटर्न ही देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको विंडो कंट्रोल ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। ये है इसकी मिड रो की सीट्स की लुक। तो चलिए अंदर चलते हैं एंड डिस्कस करते हैं इसके बारे में। उसके पहले यहाँ पर मैं बता देती हूँ, इसके थ्रू आप सीट पीछे पुश करके पीछे वाली सीट्स में एंटर कर सकते हो, थर्ड रो की सीट्स में। यहाँ रियर में भी आपको स्टेप इल्यूमिनेशन mg के लोगों के साथ देखने को मिल जाएगी। ये है इसकी रियर सीट्स की लुक। तो यहाँ पर आपको तीन लोगों की बैठने की कैपेसिटी प्रोवाइड कराई गई है और यहाँ पर तीनों हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल ही देखने को मिल जाएंगे। सेंटर की बात करूँ, अगर दो लोग बैठ रहे हैं तो स्ट्रिंग को ओपन करके आप यहाँ पर आर्म रेस्ट एंड दो कप होल्डर की स्पेस क्रिएट कर सकते हो। फर्दर यहाँ पर आपको थ्री पॉइंट सीट बेल्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और उसके साथ आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकरेज भी प्रोवाइड करा दी गई है। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल एंड हुक की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी along with L E D lamp. उसके साथ यहाँ पर आपको एसी वेंट देखने को मिल जाएगा। को ड्राइवर साइड एक ग्रैब हैंडल प्रोवाइड कराया गया है। यहाँ पर भी आपको एक right hand side grab handle along with coat hanger and reading lamp देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक एसी वेंट देखने को मिल जाता है। यहाँ ड्राइवर साइड सीट में आपको एक सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है जो कि आप इस तरह से ओपन कर सकते हो। ये है आपकी थर्ड रो की सीट्स। तो यहाँ पर आपको सिक्सटी is to forty का स्प्लिट रेशियो देखने को मिल जाएगा। उसके साथ यहाँ पर आपको सीट बेल्ट का ऑप्शन भी प्रोवाइड करा दिया गया है। यहाँ पर आपको कप होल्डर की एक स्पेस देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर कुछ भी नहीं प्रोवाइड कराया गया है। अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड आऊँ तो यहाँ पर भी आपको एक कप होल्डर की स्पेस देखने को मिल जाएगी। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको एक एसी वेंट प्रोवाइड कराया गया है जो कि आपको राइट हैंड साइड भी देखने को मिल जाएगा और उसके साथ और यहाँ पर आपको चार्जिंग के लिए एक यू एस बी पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। फर्दर सेंटर में यहाँ पर आपको दो रीडिंग लैंप्स एल ई डी में प्रोवाइड करा दिए गए हैं। पीछे रियर में आपको एसी वेंट देखने को मिल जाता है, उसके साथ एक बॉक्स दिया गया है, खोलते हैं इसको तो यहाँ पर आपको एक यू एस बी पोर्ट देखने को मिल जाएगा और साथ में बारह वोल्ट का सॉकेट भी प्रोवाइड करा दिया गया है। उसके नीचे यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्पेस देखने को मिल जाती है तो फोन वगैरह आप प्लेस कर सकते हो। अगर मैं को driver and driver side बात करूं तो आपको दोनों सीट्स में बैक सीट पॉकेट प्रोवाइड करा दी गई है। अगर मैं इसके लेग रूम या नी स्पेस की बात करूं तो आगे वाली सीट मैंने पूरी पीछे कर रखी है तो इतना बफर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं इसके अंडर थाई सपोर्ट की बात करूं तो वो भी एक कंफर्ट ड्राइव कर रही है बैठकर। So along with panoramic sunroof, ये है कार की डैशबोर्ड की look which is looking very beautiful. चलिए बात कर लेते हैं इसकी सेफ्टी की। तो इसमें आपको A B S with E B D, E S P, T P M S, brake assist जैसे सेफ्टी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। फर्दर इसमें आपको एंटी थेफ्ट इमोबिलाइजेशन का फीचर भी देखने को मिल जाता है। एज स्टैंडर्ड यहाँ पर थर्टी प्लस सेफ्टी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा इसमें आपको अडास फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि lane change assist, rear cross traffic alert, door open warning, blind spot detection, adaptive cruise control, forward collision warning, lane departure warning, automatic parking assist, automatic emergency braking etcetera. चलिए अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इसका इंजन उन्नीस सौ छियानवे सीसी का है। इसका engine two litre twin turbo diesel engine है जो कि दो सौ पंद्रह पॉइंट पाँच पी एस की पावर एंड चार सौ अठहत्तर पॉइंट पाँच एन एम का पीक टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। ये आपका आठ स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ आता है।
फर्दर यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक ओपनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
चलिए अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो अगर मैं इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करूं तो वो है तिरालीस लाख पंद्रह हजार आठ सौ रुपए। ऑन रोड प्राइस के लिए आप शोरूम विजिट कर सकते हो। I hope you have like this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please do like, share and subscribe and bell icon को जरूर हिट कर दीजिएगा। I will see you soon with my next video. Till then bye bye and take care.